हाँ hello guys, welcome back to my channel tanvi creative channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो शेयर करने वाली हूँ, वो भी है tips and tricks का। तो आप सभी को पता है कि tips and tricks है जो हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी को बहुत ही आसान बना देते हैं। तो ऐसे ही कुछ tips and tricks शेयर करने वाली हूँ। तो I hope आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो देखिए मेरे वीडियो।
तो चलो स्टार्ट करते हैं tip number one. Tip number one है वो है शूज़ से लेके। जैसे हमारे घर में बहुत सारे शूज़ पड़े रहते हैं, इस तरह से बहुत सारे ढेर सारे शूज़ पड़े रहते हैं, तो इनको ऑर्गेनाइज करने का हमें दिमाग में आता है कि इनको किस तरह से ऑर्गेनाइज करें कि हमारे शूज़ एज it is बने रहे। तो देखिए गाइस, ये हमारे पास स्टैंड है, तो स्टैंड पे मैं ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ, क्योंकि स्टैंड में इतना स्पेस नहीं है कि हमारे इतने सारे शूज़ हैं इसमें हम ऑर्गेनाइज कर सके। लेकिन इनको किस तरह से मैं ऑर्गेनाइज करूँगी कि हमारे शूज़ है जो स्टेप बाय स्टेप रखूँगी कि जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, वो शूज़ को नीचे गिर देते हैं, मतलब पूरा सिस्टम ख़राब कर देते हैं। तो इनको किस तरह से ऑर्गेनाइज करके रखना है वो पूरा मैं डिटेल में आपको बताने वाली हूँ। और गाइस एक से बढ़ के एक tips बताऊँगी गाइस, पूरा वीडियो देखिएगा। और एक तो इतना कमाल का बताने वाली हूँ कि आपकी आंखें चौंक जाएगी देख के। तो गाइस पूरा वीडियो देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। तो देखिए गाइस, सबसे पहले जो सबसे नीचे वाली रेक है ना, वो फर्स्ट वाली, उस पर मैं कुछ नहीं रखने वाली। ऊपर फर्स्ट वाले पे आप कुछ भी रख सकते हो, जो भी मतलब रखना चाहते हो, लेकिन मैं इस पर कुछ नहीं रखने वाली। सेकंड रेक पे ही मैं शूज़ रखूँगी, वो है मेरे हस्बैंड के रखने वाली हूँ, क्योंकि बड़े शूज़ है, इन्हों को हर बार काम नहीं लेते हैं, तो जब भी काम लेंगे तो एज it बड़े हैं तो रख सकते हैं। तो देखिए गाइस, ये शूज़ एक ही आ रहा है, तो इस तरह से आप दो शूज़ को इस तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो इस तरीके से कर सकते हो। अब नीचे नीचे रेक में मैं रखूँगी मेरे शूज़ और बच्चों की शूज़, मेरी बेटी की शूज़ रखूँगी। और फिर नीचे जो नीचे नीचे का है दो है रेक, उन्होंने चप्पल जो डेली यूज में यूज़ करते हैं ना, वो इस तरह से रखना है। तो आपको डेली यूज में जो शूज़ हो गए, न्यू शूज़ हो गए, वो काम नहीं आते हैं, बहुत कम पहनते हो आप, तो उनको ऊपर ही ऊपर रखना है। और जो हम डेली यूज में पहनते हैं उनको थोड़ा नीचे रखना है। तो स्कूल वाले शूज़ है और भी नीचे रखे हैं, चप्पल जूते सब मैंने रख दिए हैं। तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आप रखोगे ना शूज़ और चप्पल को सभी को, तो आपके शूज़ चप्पल सभी है जो एज it is organise रहेगी, बिल्कुल भी इनका ख़राब नहीं होगा सिस्टम, क्योंकि बच्चे हैं जो अच्छे से संभाल के नहीं रखते हैं। तो और चप्पल यदि आपकी ना आए तो चप्पल को एक एक के ऊपर एक रख के भी रख सकते हो। तो ये गाइस देखिए हमारे पूरे शूज़ इसमें ऑर्गेनाइज हो गए हैं और बड़े आसानी से हो गए हैं गाइस। तो और ये इसी तरह से आप ऑर्गेनाइज करके रखोगे ना तो आपके शूज़ इसी तरह से एज it organise रहेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको टिप ज़रूर पसंद आई होगी।
अब है tip number second. Tip number second है वो है आलू से लेके। तो ये सोच रहे होंगे कि आलू तो ख़राब है, तो जी हाँ ये आलू ख़राब है, क्योंकि इसी चीज़ में मैं ऐसी चीज़ में यूँ लेने वाली इस आलू को कि ताकि हमारे या आलू ख़राब है ना वो भी काम में आ जाए और हमारा काम भी बन जाए। तो इस तरह से मैं यूज़ लेने वाली हूँ। तो आलू ख़राब वाला ही मैंने लिया है, आप चाहो तो अच्छा वाला ले लीजिए, लेकिन ख़राब वाले जो आलू है ना उसको फेंकेंगे, उसके बजाय आप काम ले लोगे तो और भी अच्छी बात है। तो ये देखिएगा इस मैंने ये ख़राब वाला आलू लिया है ना, उसको कर दूंगी मैं दो भाग में कट। तो दो भाग में इसको कर देंगे और इसका हम क्या यूज करने वाले हैं गाइस पूरा वीडियो देखिएगा जब भी आपको समझ में आएगा। और जो इसका यूज आप जान जाओगे ना उसके बाद में आप चौंक जाने वाले हो। तो इस पर क्या करना है, आपको आलू पे थोड़ा सा आपको लगा देना है नमक, इस पर नमक डाल देना है और रफ कर देना है। तो इसका हम क्या करने वाले हैं ये तो आप पूरा वीडियो देखोगे ना उसके बाद में ही पता चलेगा। तो ये आलू आप सभी को पता है कि कई काम में आता है, हमारे ब्यूटीनेस बढ़ाने में भी काम में आता है और जिद्दी से जिद्दी दाग को हटाने में भी काम आता है, तो कई चीज़ों में ये काम आता है। तो जिस चीज़ में मैं आज काम लेने वाली हूँ ना उसको देख के तो आप चौंक जाने वाले हो, हैरान हो जाने वाले हो। तो देखिए गाइस चलते हैं वो जो हम किस चीज़ में काम लेने वाले हैं उसी के पास चलते हैं। तो हम जा रहे हैं फ्रिज के पास। जैसे हम फ्रिज तो रोज़ यूज करते ही हैं, तो फ्रिज में एक प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है कि इन्हों बर्फ़ जम जाती है। बर्फ़ जम जाती है तो हमारा फ्रिज है बहुत ज़्यादा लाइट खींचता है, बहुत ज़्यादा बिल आ जाता है। तो इस तरह से आप करके रखोगे ना, जैसे आलू को इस पर रफ कर दीजिए तो इसके ऊपर जो बर्फ़ जमी होगी ना वो भी इस तरह से टूट के नीचे आ जाएगी। और आप ये लेप लगाओगे आलू का तो उससे क्या होगा कि आपके जो इसमें जो बर्फ़ जमती है ना फ्रीजर में, तो वो बर्फ़ नहीं जमने वाली। और बर्फ़ जम जाती है तो फ्रिज है जो लाइट बहुत ज़्यादा खींचता है, बहुत ज़्यादा बिल आता है हमारे। तो इस तरीके से आप एक आलू ले लीजिए और आलू पे इस तरह से नमक लगा के और इस पर चारों ओर इस तरह से रफ कर दीजिए। फिर देखिएगा गाइस आपके फ्रीजर में बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं जमने वाली, आइस नहीं जमने वाली। तो ये प्रॉब्लम आपके फ्रिज में होती है, तो आप एक बार ये ट्रिक आजमा के देखिएगा, आपको ज़रूर ये काम आएगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप ज़रूर पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वह है इस तरह से मसाला से, जैसे मसाले के डिब्बे हम सभी लेके आते हैं तो मसाले के डिब्बे इस तरह से खुले रहते हैं ना, तो इन्हों कीड़े जाने का और जैसे गंद जाने का डर होता है। तो आपको क्या करना है, जैसे यूज लेते ही आपको क्या करना है, क्योंकि ऐसे तो ये खुल जाता है तो ये पैक रहे उसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है इस तरह का रबर बैंड। तो रबर बैंड तो हमारे सभी के पास होता है, तो इस तरह से हम रबर बैंड से इसको पैक कर देंगे और इसको रख देंगे। आप देखिएगा गाइस इसमें ना तो मिट्टी जाएगी ना गंद जाएगी और हमारा देखने में भी अच्छा लगेगा डिब्बा।
अब है नेक्स्ट टिप है वो ब्रश से लेके, जैसे सभी हम ब्रश करते हैं लेकिन हमारा इसमें ये ध्यान नहीं जाता है कि ब्रश है ना जो इसमें बच्चे सुबह सुबह जल्दी जल्दी जो ब्रश करके जाते हैं तो अच्छे से साफ़ नहीं करते हैं ब्रश को, और फिर अच्छे से साफ़ नहीं करते तो बार बार में उसी से ब्रश से करते हैं ब्रश, तो मुँह में एक बैड स्मेल सी आने लगती है। तो इन ब्रश को बहुत ही अच्छे से फ्रेश करने के लिए आपको क्या करना है, एक गिलास में पानी लेना है, वो भी गर्म आना पानी लेना है, और फिर बाद में इनको ब्रश, सभी ब्रश को है ना जो डीप करके रखना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। उबलता हुआ पानी लेना है और फिर इसमें डीप करके रखिएगा। इसमें जो जैसे एक्स्ट्रा कोलगेट जमी होगी ना वो भी निकल जाएगी, और जो हमारे मुंह में बैड स्मेल सी बनने लग जाती है तो वो एक फ्रेशनेस इन ब्रश में आ जाएगी। तो इस तरह से आप सप्ताह में एक बार ज़रूर करिएगा, आपके बच्चों के मुंह में बिल्कुल भी बैड स्मेल नहीं आने वाली है। तो अब है नेक्स्ट टिप है वो इस तरह के बैंगल से लेके, तो बैंगल्स तो हमारे सभी के पास होते हैं, लेकिन हम सोचते हैं यार इनको क्या यूज़ ले और हम फेंक देते हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे हम किचन में काम करते हैं ना तो रखने का स्टैंड नहीं होता, जैसे हम गर्म कोई चीज़ रखते हैं तो स्लैब ख़राब होने का डर होता है, जैसे कई लोगों की टाइल लगी रहती है किचन में, स्लैब पे टाइल लगी रहती है तो गरम गरम हम बर्तन जो रख देते हैं ना तो उससे टाइल चिटकने का डर होता है। तो इस तरह के आप बैंगल्स ले लीजिए और फिर उसके ऊपर रखिए, कितना भी गर्म आप जैसे दूध रख रहे हो या कुछ सब्जी रख रहे हो या पानी रख रहे हो तो इस तरह से बैंगल ले लीजिए और उसके ऊपर आप ये रखिए, आपकी बैंगल्स भी काम आ जाएंगे और आपकी किचन की टाइल भी ख़राब नहीं होगी। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो है जैसे मलाई से लेके, जैसे हम मलाई से घी निकालते हैं तो हमें ये सोचते हैं सर्दियों के टाइम में एक प्रॉब्लम ज़रूर फेस करनी पड़ती है कि हम किस तरह से इसका घी निकालें। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो गर्म पानी लेना है और गर्म पानी करीबन एक गिलास के लगभग मैंने डाल दिया है और फिर इसको चलाते जाना है, चलाते जाना है, एक सर्कुलेशन में चलाते जाना है और फिर चलाते जाएंगे चलाते जाएंगे, फिर देखिएगा इस बहुत ही अच्छे से इसमें घी आ जाएगा। फिर जब हम घी निकालते हैं तो ये प्रॉब्लम ज़रूर फेस करनी पड़ती है, हमारे हाथों में इस तरह से चिपचिपापन लग जाता है, मतलब घी का पूरा लेप सा हमारे हाथों में लग जाता है, तो वो ना लगे इसलिए आपको क्या करना है, आपको करना है गर्म पानी लेना है। जो कढ़ाई में आप घी निकाल रहे हो ना उसमें तो आपको ठंडा पानी लेना है और दूसरे बर्तन में आपको गर्म पानी लेना है और गर्म पानी में हाथ डुबो के और फिर आप घी निकालिएगा, आपके हाथों में बिल्कुल भी घी नहीं चिपकने वाला है और आपके हाथ बिल्कुल साफ़ सुथरे रहेंगे और पूरा घी आप बड़े आसानी से निकाल लोगे और आपके हाथों में भी घी बिल्कुल भी नहीं लिपटेगा। तो कई लोगों को घी नहीं निकालना आता है ना तो वो इसी तरह निकालते हैं। तो सर्दियों के मौसम में क्या होता है कि हमारे पूरे हाथों में घी लिपट जाता है और हम सोचते हैं यार इसका क्या किया जाए, परेशान से हो जाते हैं, हमारे बर्तन ख़राब हो जाते हैं, हमारे हाथ ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह से आप गर्म पानी से घी निकालिएगा गाइस, ना तो आपके हाथ गंदे होंगे ना ही कोई बर्तन गंदे होंगे और बहुत ही आसानी से आप अपना ढेर सारा घी निकाल सकते हो। घर में मलाई से निकालो या जैसे जमा के निकालो, जैसे भी निकालो। तो ये देखिए, देख सकते हो गाइस मैंने कढ़ाई में घी निकाल लिया है।
और हमारे हाथों में बिल्कुल भी ये घी नहीं चिपक रहा है। तो जैसे तो मेरे हाथों में तो बिल्कुल भी घी नहीं चिपक रहा। आप जब भी घी निकालो तो पानी गर्म करके रखें और उसमें हाथ डिप करके और फिर घी को निकालिए, आपके हाथों में बिल्कुल भी घी नहीं चिपकेगा। तो ये टिप आप ज़रूर आजमा के देखिएगा जब भी घी निकालो, क्योंकि सर्दियों के टाइम में हमें घी निकालने में इस तरह की दिक्कत आती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। अब है नेक्स्ट टिप है वो ड्राई फ्रूट से लेके, जैसे हम ड्राई फ्रूट किसी में भी डालते हैं रेसिपी में तो हमारे पास ऐसा कोई आम दस्ता नहीं होता है कूटने का, तो आप क्या करें, एक गिलास ले लीजिए और एक जैसे मेरे पास टूटा हुआ बेलन था तो उसका यूज़ मैं कर लेती हूँ, और आप मूसली ले सकते हो, मूसली हो तो, और यदि मूसली यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आपके पास इस तरह का बेलन हो या कुछ और हो ऐसा सख्त सा, तो उससे इस तरह से गिलास में लेके कूट सकते हो। तो बड़े आसानी से आपके ड्राई फ्रूट भी कूट जाएंगे। तो सभी ड्राई फ्रूट मैं इसी तरह से कूट लेती हूँ। यदि आपके पास ना हो तो आप इस तरह से कर सकते हो। तो आ, उम्मीद करती हूँ आपको ये टिप भी पसंद आई होगी, और सबसे बेस्ट टिप कौन सी लगी कमेंट करके बता सकते हो। और मेरा वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, क्योंकि मैं एक से बढ़ के एक tips and tricks share करती रहती हूँ।
तो मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी को मेरा वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन घंटी को दबाना मत भूलिएगा। और कमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हो सबसे बेस्ट वाली tips and tricks कौन सी लगी। और हाँ, यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो वीडियो में तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर देती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल ही शाम के पाँच बजे इसी टाइम। तो बाय एंड टेक केयर।